हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। कैसे हो आप सभी? मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आप सभी एकदम बढ़िया होंगे। आज जो आपकी Maths की क्लास रहेगी, इस क्लास में हम कुछ परिमेय संख्याओं और कुछ पूर्ण संख्याओं पर आधारित क्वेश्चन करेंगे, जिसमें आपके ये क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में इसी तरीके से पूछे जाते हैं। जैसे क्रमागत संख्याओं से जुड़े हुए प्रश्न हो गए या फिर आपकी समतुल्य परिमेय संख्याओं से जुड़े हुए क्वेश्चंस हो गए, तो उन सभी को हम शुरू करेंगे। आज शुरू करते हैं आपके पहले क्वेश्चन से। पहला प्रश्न क्या है? दो क्रमागत संख्याओं का योगफल नौ सौ सतासी है, तो दोनों क्रमागत संख्याएँ ज्ञात करो। क्रमागत संख्याओं को समझने से पहले कुछ समझ लीजिएगा कि क्रमागत संख्याओं से क्वेश्चन कितने प्रकार से आता है। क्रमागत संख्याओं से जो प्रश्न बनते हैं वो तीन प्रकार के प्रश्न बनते हैं। पहला आता है सीधा सीधा आपका क्रमागत संख्याएँ, दूसरा क्रमागत सम संख्याएँ भी हो सकती हैं और तीसरे क्वेश्चन में क्रमागत विषम संख्याएँ भी हो सकती हैं। अब इनको क्वेश्चन में कैसे मानेंगे? क्वेश्चन में तो x की फॉर्म में हमें मानना पड़ता है क्योंकि वहां मान तो दिया नहीं है। तो पहले सबसे पहले आप क्रमागत संख्याओं को समझिए कि क्रमागत संख्याएं क्या होती हैं। क्रमागत संख्या का मतलब क्या है? क्रम से आने वाली सभी संख्याएं, यही मतलब है ना। तो हमने जैसे वन से लिखा, वन टू थ्री फोर फाइव, सब क्रम से आ रही हैं कि नहीं? ऐसी और ले सकते हो, इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, क्रम से आने वाली संख्या हो गई। इसी प्रकार से एक और ले लीजिए आप, सत्तानवे अट्ठानवे निन्यानवे, क्रम से आने वाली संख्याएँ हैं। आप देख पा रहे हैं कि हर एक संख्या में किसकी वृद्धि हो रही है? एक की वृद्धि हो रही है। हो रही है या नहीं हो रही है? सब में एक एक बढ़ रहा है। तो जब हमें क्रमागत संख्याएँ माननी पड़ेंगी प्रश्न में तो किस तरीके से इनको मानेंगे? x पहली क्रमागत संख्या, दूसरी क्रमागत संख्या हो जाएगी x प्लस वन, तीसरी क्रमागत संख्या चाहिए तो क्या होगा? X प्लस टू, चौथी चाहिए तो x प्लस थ्री, ऐसे आगे बढ़ते जाइए x plus four, x plus five, x plus six, इस तरीके से। अब जैसे हमने यहाँ पर वैल्यू रखी, x का मान हमने यहाँ पर रखा दो, तो देखो दो में एक जोड़ा कितना मिल गया? तीन। ठीक है, दो में दो जोड़ा कितना मिला? चार। x का मान, हमने x का मान कितना लिया था? दो। ठीक है, ऐसे हमने दो में तीन जोड़ा क्या मिला? पाँच। देखिए क्रम से आने वाली सभी संख्याएँ मिल गई कि नहीं? अब आते हैं क्रमागत सम संख्याओं पर। तो क्रमागत सम संख्याएँ क्या होंगी? सम संख्याएँ सभी को पता है ना, सम संख्याएँ ऐसी संख्याएँ होती हैं जो किससे विभाजित होती है? पूर्णतः दो से विभाजित होती हैं। तो यहाँ लिखते हैं क्रमागत सम संख्या। शुरू करते हैं क्रमागत सम संख्या, तो कैसे होंगी? देखो दो, दो के बाद क्या आता है? चार, चार के बाद छः, छः के बाद आठ, आठ के बाद दस। ऐसे अगर हम बीच में से लेते हैं तो बाईस के बाद कितनी आएगी? चौबीस, चौबीस के बाद छब्बीस, छब्बीस के बाद सत्ताईस छोड़ के अट्ठाईस, ऐसी और आगे ले लीजिए बहत्तर, चौहत्तर, छिहत्तर, या फिर इसके बाद आप कोई भी होगी सम संख्या, आप देख पा रहे हैं इनमें गैपिंग कितने की मिल रही है आपको, कितने का गैप आ रहा है, दो दो का, यानी कि हर एक में कितने की वृद्धि हो रही है, दो की वृद्धि हो रही है, हो रही है या नहीं हो रही है। अब इनको जब मानेंगे तो इनको किस तरीके से मानते हैं, यहाँ पर जब हमें क्रमागत सम संख्याएं माननी हो तो क्रमागत सम संख्या में हमारी पहली संख्या हो गई x, दूसरी क्या बनेगी x प्लस टू, तीसरी क्या बनेगी x प्लस फोर, इसके बाद चौथी क्या बनेगी x प्लस सिक्स, इस तरीके से ये बनेगी। मान लीजिए हमने यहाँ पर x का मान ले लिया कितना, x हमारी होगी क्या, कोई सम संख्या ही तो होगी, तो x का मान मान लीजिए हमने यहाँ पर ले लिया चार, तो यहाँ से आप अगली संख्या निकाल सकते हैं, x की जगह हमने चार रखा, इसके बाद अगली सम संख्या क्या मिलेगी, चार और दो छः, इसके बाद चार चार आठ, नेक्स्ट चार छः कितना हो जाएगा दस। इस प्रकार से क्रमागत संख्याएं आपकी सम संख्याएं निकल के आ गई। मेरी बात समझ में आ गई ना सभी को। इसी प्रकार से आप इन क्वेश्चंस को करेंगे। अब बात करते हैं क्रमागत विषम संख्याओं की, तो जो हमने सम में किया था सेम वही हमको किस में लगाना है, क्रमागत विषम संख्याओं में। यहाँ पर हमने लिखा क्रमागत विषम संख्या, तो हम स्टार्टिंग से ही शुरू करेंगे। पहली विषम संख्या क्या है हमारी, एक, इसके बाद तीन, इसके बाद पाँच, सात, फिर क्या आती है नौ, ठीक है ग्यारह, इस तरीके से चलती हैं। अगर बीच में हम देखना चाहें तो देखो सेवेंटी वन, सेवेंटी वन के बाद क्या मिलेगी सेवेंटी थ्री, सेवेंटी फाइव, ऐसे और भी आप लिख सकते हैं। थर्टी वाली लाइन ले लीजिए, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव के बाद थर्टी सेवन, थर्टी सेवन के बाद थर्टी नाइन। देख पा रहे होंगे हर एक में किसकी वृद्धि हो रही है, दो दो की वृद्धि हो रही है, हो रही है कि नहीं हो रही है सभी में दो दो की वृद्धि। तो जब हमें क्रमागत विषम संख्याएं माननी पड़ती हैं तब हम इनको किस तरीके से मानते हैं, पहली क्रमागत विषम संख्या हो जाएगी x, दूसरी क्रमागत विषम संख्या क्या होगी, दो की वृद्धि x प्लस टू, फिर क्या होगी x प्लस फोर, उसके बाद x प्लस सिक्स, उसके बाद x प्लस एट। तो आपने देख पाया जब भी हमें क्वेश्चन में क्रमागत सम संख्याएं या विषम संख्याएं माननी पड़े तो हम क्या मानेंगे, सेम एक जैसी ही मानी जाती हैं, x plus two, x plus four, इस तरीके से जैसा हमने सम में माना था। ठीक है, अब यहाँ पर हम x की वैल्यू रख के आपको चेक भी करके दिखा देते हैं। मान लीजिए हमने x का मान यहाँ पर क्या लिया, कोई ना कोई विषम संख्या ही लेनी पड़ेगी। X का मान हमने ले लिया इक्कीस, इक्कीस क्या है, विषम संख्या है ना, रखते चलो, पहली विषम मिल जाएगी इक्कीस, इक्कीस के बाद जस्ट क्या आएगी, इक्कीस में दो जोड़ा तेईस, इक्कीस में चार जोड़ा पच्चीस, इक्कीस में छः जोड़ा सत्ताईस। मिल गई सभी क्रमागत विषम संख्याएं। उम्मीद कर रही हूँ ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। बस इसी पर आधारित आपके तीनों प्रकार के क्वेश्चंस रहेंगे। शुरू करते हैं और आते हैं आपके पहले क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन क्या था? दो क्रमागत संख्याओं का योगफल नौ सौ सतासी है तो दोनों क्रमागत संख्याएँ ज्ञात कीजिए। हमने यहाँ पर ले लिया माना दोनों क्रमागत संख्याएँ बराबर दो क्रमागत संख्या क्या होंगी? दो क्रमागत संख्या, एक को हमने ले लिया x, तो अगली वाली क्या बन जाएगी? X plus one. प्रश्नानुसार जब एग्जाम में सॉल्व करें तो जरूर इस तरीके से लिखिएगा, थोड़ा अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा आपका। प्रश्नानुसार क्या है? दोनों संख्याओं का योगफल दे रखा है क्या? नौ सौ सतासी, तो x plus x plus one equal nine eight seven. X और x कितने हो गए? टू एक्स हो गया, प्लस का वन और नौ सौ सतासी, प्लस के वन को इधर आप पक्षांतर कर दीजिए तो कितना बनेगा? Two x equal nine eight seven minus का वन, तो नाइन एट सिक्स और इधर बचेगा टू एक्स। यहाँ से x की वैल्यू निकाल लीजिए, x बराबर कितना आ जाएगा? नौ सौ छियासी बटे दो, दो से डिवाइड कर दीजिए, दो एकम दो, दो चौके आठ, दो निम अठारह, दो तिया छः, चार सौ तिरानवे आपकी पहली क्रमागत। X का मान कितना निकल के आया है प्रश्न में? X बराबर निकल के आया है चार सौ तिरानवे, और x हमारी किसकी वैल्यू थी? पहली क्रमागत संख्या की। तो पहली क्रमागत संख्या क्या निकल के आ गई? चार सौ तिरानवे, और दूसरी क्रमागत संख्या क्या बन जाएगी? चार सौ तिरानवे प्लस एक यानी कि चार सौ चौरानवे। क्लियर? पहली क्रमागत मिली चार सौ तिरानवे और दूसरी मिल गई चार सौ चौरानवे। ये दोनों ही आपके आंसर हैं, लास्ट में आपको लिखना पड़ेगा। अतः दोनों क्रमागत संख्याएँ बराबर चार सौ तिरानवे कौमा चार सौ चौरानवे। अगला प्रश्न है आपका, तीन क्रमागत संख्याओं का योग 207 है, तीनों क्रमागत संख्याएँ ज्ञात करें। सेम प्रश्न वैसे ही करना है, माना तीन क्रमागत संख्याएँ बराबर, और प्लीज़ सभी लोग अपने दोस्तों को क्लास शेयर कर दिया करो जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ते रहें और आपको अच्छा जो मैटर रहेगा आप, आपका स्टडी का वो मिलता रहेगा, ठीक है। और हमारा मनोबल भी धीरे धीरे बढ़ता रहेगा इससे। माना तीन क्रमागत संख्याएँ कौन कौन सी, पहली हमने ले ली x, दूसरी क्रमागत क्या हो जाएगी? प्लस वन करते चलो x प्लस वन, नेक्स्ट क्या हो जाएगी? X प्लस टू, ठीक है, तीन ही चाहिए, तीन हमने ले ली। अब प्रश्न में क्या कहा गया है, तीनों का योगफल कितना है? 207। तो यहाँ पर लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार क्या कहा है, तीनों क्रमागत संख्याओं का योगफल, तो x plus x plus one plus x plus two equal कितना दिया है? टू ज़ीरो सेवन। तीन एक्स हैं, ऐड हो जाएँगे तो आ जाएगा थ्री एक्स, टू में वन ऐड हुआ कितना हो गया? थ्री हो गया, टू ज़ीरो सेवन। इधर भेज दीजिए थ्री को, तो three x equal two hundred seven minus का थ्री, Three x equal to hundred four minus कर देंगे। इसके बाद तीन को पक्षांतर करो तो x बराबर कितना आ जाएगा? दो सौ चार बटे तीन। तीन से डिवाइड हो रहा है, तीन एकम तीन तीन छः अठारह, दो बचेगा और तीन अट्ठे चौबीस। तो यहाँ से x का मान कितना निकल के आ गया? अड़सठ। यानी कि पहली संख्या तो हमको पता चल गई कितनी है? अड़सठ। दूसरी क्या हो जाएगी? अड़सठ और एक उनहत्तर। और तीसरी क्या हो जाएगी? सत्तर। ठीक है तो तीन क्रमागत संख्याएँ क्या आपको मिल जाएँगी? सीधे सीधे क्रम से लगा के लिख दो। तीन क्रमागत संख्या बराबर अड़सठ, अगली हो जाएगी उनहत्तर और उसके बाद सत्तर। आ गया ना सभी का आंसर, सभी का मैच कर गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्या है? दो क्रमागत विषम संख्याओं का योगफल अस्सी है, उन संख्याओं को ज्ञात करें। कैसी हैं? विषम संख्याएँ हैं। तो यहाँ पर हम थ्योरी लिखेंगे, माना दो क्रमागत विषम संख्याएँ बराबर दो क्रमागत विषम संख्या कौन कौन सी होंगी? तो अभी मैंने विषम के लिए बताया था x और फिर टू प्लस करते चले जाइए। तो पहली हो जाएगी x और दूसरी हमारी बन जाएगी x plus two. प्रश्न के अनुसार क्या बोला है? तो प्रश्नानुसार दोनों का योगफल कितना दिया है आपको? अस्सी। तो x plus x plus two equal eighty. यहाँ हो जाएँगे x और x टू एक्स प्लस का टू इक्वल एटी। पक्षांतर करिएगा तो टू एक्स बराबर एटी माइनस का two two x equal eighty से टू माइनस हुए कितना बचेगा? सेवेंटी एट। यहाँ से पक्षांतर कर दीजिए तो x बराबर हो जाएगा seventy eight upon two. Divide करो दो एकम दो दो तीन छः और दो निम अठारह। पहली क्या निकल के आ गई विषम संख्या? थर्टी नाइन। देखो विषम ही निकल के आई है। पहली विषम संख्या क्या है? थर्टी नाइन। तो दूसरी में क्या कर दो? दो प्लस कर दो, कितनी बन जाएगी? फोर्टी वन। तो यहाँ पर आंसर लिख देते हैं क्रमागत विषम संख्या बराबर। पहली है उनतालीस और दूसरी क्या हो जाएगी? दो प्लस करके इकतालीस। क्लियर? आ गया सभी का आंसर। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्या है आपका? तीन क्रमागत सम संख्याओं का योगफल छियानवे है, तीनों संख्याएँ हैं। तीन संख्याएँ हैं आपकी क्रमागत संख्या, तो उनका योगफल कितना दिया गया है? छियानवे। वो भी तीन क्रमागत सम संख्याएँ हैं। तो सेम आपको वैसे ही शुरू करना है जैसे बताया था, माना। इतनी तो आपको लैंग्वेज लिखनी पड़ेगी, अगर एक या दो नंबर में क्वेश्चन आ रहा है तो सीधी सी बात है, थोड़ा अच्छा सा आपको मार्क्स दे देते सर। देखिए क्वेश्चन जो आपके आएँगे सारे बच्चे सॉल्व कर लेंगे, ठीक है, जिनकी मैथ्स अच्छी है वो भी कर लेंगे और जो सीख रहे हैं वो भी कर लेंगे ऐसे क्वेश्चन। जब सब बच्चे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो सबके तो ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी आने नहीं है, twenty out of twenty five, लेकिन sorry twenty five out of twenty five तो आने नहीं है। इसलिए आपको कोशिश ऐसी करनी है ना कि हमें पूरे में से पूरे मार्क्स मिले, और इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा अलग, थोड़ी सी थ्योरी तो यहाँ लिखनी पड़ेगी।
ठीक है? पर ऐसा भी नहीं कि वहाँ लिखे जा रहे हैं और पेपर छूट जाए, टाइम भी मैनेज करना है। और ट्रिक बिल्कुल नहीं लगानी है कि आपका DElEd में बस यही, अगर आपको Maths में अच्छे मार्क्स चाहिए हैं तो कोशिश करनी है कि बिल्कुल भी ट्रिक मत लगाओ, सीधे सीधे आपका जो भी मेथड है उससे सॉल्व करिए, क्योंकि स्टेप अगर होंगे तो वहाँ मार्क्स अच्छे मिलते हैं। तो माना तीन क्रमागत सम संख्याएँ, क्रमागत सम संख्याएँ क्या हो जाएँगी, x की फॉर्म में मानिएगा तो पहली क्या मिल जाएगी हमको, x मिल जाएगी, दूसरी हो जाएगी x प्लस टू और तीसरी हो जाएगी x प्लस फोर। अब प्रश्न में कहा, क्या कहा है कि इन तीनों का योग कितना है, छियानवे है। तो यहाँ हमने डाल दिया प्रश्नानुसार तीनों का योगफल क्या है, छियानवे है। तो x plus x plus two plus x plus four equal कितना हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स। ऐड कर दो, x x x कितने हो गए, थ्री एक्स प्लस चार दो छः बराबर छियानवे, तीन एक्स बराबर कितना हो जाएगा, छियानवे माइनस का छः। आगे बढ़ो तो थ्री एक्स का मान कितना आ जाएगा, छियानवे में से छः गए नब्बे, तो यहाँ पर x बराबर हो जाएगा नब्बे बटे तीन, तीन से डिवाइड करो, तीन तिरका नौ यानी कि तीस। तो x की वैल्यू यहाँ पर कितनी निकल के आ गई है, तीस, यानी कि पहली क्रमागत संख्या हमको मिल गई, पहली क्रमागत सम संख्या पहली है तीस, तो अगली क्या हो जाएगी, अगली में दो जोड़ दो, तीस प्लस दो, और उससे अगली में तीस प्लस चार, तो तीस कॉमा बत्तीस कॉमा चौंतीस। आ गया सभी का आंसर। चलो ठीक है, इसी में मान रखते हैं, x की जगह मान रख देते हैं और अगली संख्याएँ सारी की सारी मिल जाएँगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम व तृतीय क्रमागत संख्याओं का योग चालीस है, तो द्वितीय व द्वितीय क्रमागत संख्या ज्ञात करो। ठीक है, तो सेम मानना तो पड़ेगा, क्रमागत संख्याएँ सम और विषम कुछ लगा नहीं है तो क्रमागत कैसे मानते हैं, वन प्लस करते हुए। तो यहाँ पर हम मान लेंगे माना तीन क्रमागत संख्याएँ बराबर x, x प्लस वन और x प्लस टू। तीन माननी है तो तीन को मान लो, पहली x हो जाएगी, दूसरी हो जाएगी x प्लस वन और तीसरी हो जाएगी x प्लस टू। अब वापस आइए प्रश्न पर। प्रश्न ने क्या कहा है कि पहली और तीसरी क्रमागत संख्या का योगफल। प्रश्नानुसार क्या है कि पहली क्रमागत संख्या और तीसरी क्रमागत संख्या का योगफल हमको दिया है चालीस। तो यहाँ पर हम रख देंगे पहली x और तीसरी क्या है x प्लस टू, इनका योग कितना हो गया चालीस। ऐड कर दो two x plus two equal forty, two x equal forty minus का टू, तो यहाँ पर आ जाएगा टू एक्स इक्वल अड़तीस, ठीक है, और एक्स से एक्स का मान कितना आ जाएगा? अड़तीस बटे का दो, दो से डिवाइड करेंगे दो एकम दो और ये जाएगा उन्नीस बार, ठीक है, दो एकम दो, दो नियम अठारह। तो कितनी निकल के आ गया एक्स का मान? एक्स का मान यहाँ पर आ गया है हमारे प्रश्न में उन्नीस, ठीक है, पहली निकल आई उन्नीस पर, हमें चाहिए कौन सी? दूसरी वाली। तो दूसरी क्रमागत संख्या कितनी हो जाएगी? उन्नीस प्लस एक यानी कि बीस। दूसरी क्रमागत संख्या बराबर उन्नीस प्लस एक यानी कि बीस। क्लियर? सभी का सेम आंसर आया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्या है? नेक्स्ट है आपके निरपेक्ष मान। निरपेक्ष मान कैसे निकालते हैं? तो मॉड के अंदर इसमें वैल्यू लिख देते हैं और जो भी मान होगा निगेटिव होगा तो पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगा और पॉजिटिव है तो वो तो पॉजिटिव में वैल्यू रहती ही है। जैसे माइनस एक सौ सत्तर, अगर इसको हम मॉड में लिखेंगे, मॉड का मतलब है दो इस तरीके से लाइन बना देते तो वो होती है आपकी मॉड। तो इसको कैसे करेंगे? मॉड बनाया माइनस वन सेवेंटी और जब मॉड से ये बाहर आएगा तो कितने, किसका हो जाएगा ये वैल्यू? प्लस की हो जाएगी, यानी कि प्लस का एक सौ सत्तर धनात्मक मान। ऐसे पच्चीस का देख लीजिए कितना बनेगा मॉड के अंदर, mod minus twenty five equal twenty five और धनात्मक है तो सीधे सीधे वो धनात्मक में रहेगा ही, ठीक। अब क्वेश्चन इनसे कैसे आते हैं तो आपको कुछ इस तरीके से लिख के आएगा क्वेश्चन। जैसे मान लीजिए mod minus two plus mod minus three, तो इसको सॉल्व करेंगे कि कितना मान आएगा, मॉड से बाहर आएगा तो टू प्लस का हो जाएगा, थ्री भी प्लस का, पाँच दो कितना हो गया, सॉरी तीन दो कितना हो गया, पाँच। इस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं। ऐसे एक और एग्जाम्पल इसका देख लीजिएगा, मॉड माइनस का ट्वेल्व माइनस मॉड माइनस का ट्वेल्व माइनस लगाया मॉड माइनस का एट, तो क्या हो जाएगा, ये प्लस का बारह हो जाएगा, माइनस आठ प्लस का निकल के आएगा ना बाहर तो प्लस लिख दिया, बारह में से आठ गए कितना बचा, चार। क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्या है, समतुल्य परिमेय संख्याएँ। समतुल्य परिमेय संख्या का मतलब क्या है कि जो परिमेय संख्या होंगी वो एक दूसरे के बराबर होंगी। ये कैसे निकालते हैं, तो किसी परिमेय संख्या के भिन्न, परिमेय संख्या को क्या बोलते हैं, भिन्न बोलते हैं। तो किसी भी परिमेय संख्या के अंश व हर में समान संख्या से या तो गुणा कर दो या समान संख्या से भाग कर दो, तो उसके बाद जो भी परिमेय संख्या प्राप्त होती है वह कहलाती है समतुल्य परिमेय संख्या। जैसे यहाँ पर मैंने पहली परिमेय संख्या ले ली A upon B, A upon B में मैंने क्या किया, एम से मल्टीप्लाई किया तो मेरी क्या बन गई, A M upon B M. तो ये वाली जो संख्या है A N upon B M, ये किसके बराबर बैठेगी जाके, ए अपॉन बी के, क्योंकि गुणा किया है तो वो क्या हो जाएँगे, बाद में डिवाइड हो जाएँगे, ठीक है। ऐसे एक और एग्जाम्पल देखो, नंबर से समझ में ये एग्जाम्पल ज़्यादा आ जाएगा।
जैसे मैंने यहाँ पर एक कोई परिमेय संख्या ले ली दो बटे तीन। इस दो बटे तीन में मैंने क्या किया, दो से मल्टीप्लाई कर दिया, ऊपर भी नीचे भी, अंश और हर दोनों में ही किया। कितना बन जाएगा, दो दूनी चार और तीन दूनी छः। तो ये चार बटे छः क्या है, दो बटे तीन की समतुल्य संख्या है। क्योंकि जब आप दो इसमें से कॉमन लेके डिवाइड कर देंगे दो का या काट देंगे दो से, तो क्या आपका मान प्राप्त हो जाएगा, दो बटे तीन ही प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, ऐसे ही आप क्या कर सकते हो, इससे और संख्या भी निकाल सकते हैं, दो बटे तीन की ही और परिमेय संख्या। जैसे आपने दो बटे तीन में किसका मल्टीप्लाई कर दिया, ऊपर नीचे तीन तीन का मल्टीप्लाई कर दिया, तो कौन सी परिमेय संख्या मिल जाएगी, दो तिया छः और तीन तिरका नौ। तो ये क्या है, ये भी इसी के समतुल्य है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्या है। यहाँ पर मैं आपको एक और एग्जाम्पल समझा देती हूँ कुछ इस तरीके से। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर ले लिया तीन बटे पाँच, ठीक है, तीन बटे पाँच की मुझे समतुल्य संख्याएँ निकालनी हो तो हम क्या करेंगे, तीन बटे पाँच में अंश व हर में सेम संख्या का गुणा करना है। तो गुणा कर दो, तीन में दो का किया, पाँच में भी दो का किया, तो पहली क्या मिल जाएगी, तीन दूनी छः और पाँच दूनी दस। ऐसी अगर हमें दूसरी चाहिए तो तीन और पाँच अंश व हर में सेम संख्या का गुणा, तीन तीन का किया, क्या मिल जाएगा, तीन तिरका नौ, पाँच तिया पंद्रह। ऐसी आपको अगली और चाहिए तो क्या करेंगे, तीन बटे पाँच में सेम चार का किया गुणा तो क्या मिल जाएगा, चार तिया बारह और पाँच चौके बीस। नेक्स्ट ऐसे ही आगे बढ़ते जाइए, पाँच का करते जाइए, छः का करते जाइए, आपको समतुल्य संख्याएँ मिलती जाएँगी। पाँच तिया पंद्रह और पचम पच्चीस। तो ये सारी की सारी जो है आपकी ये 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 सब क्या है, समतुल्य परिमेय संख्या हो जाएँगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या है, दो बटे तीन की समतुल्य संख्या ज्ञात करनी है, तो कैसे करोगे, दो बटे तीन पहले में दो अंश व हर दोनों में दो दो का गुणा किया, क्या बन जाएगी, चार बटे छः। ऐसे ही तीन का किया तो तीन दूनी छः, तीन तिरका नौ, छः बटे नौ बन गई। चार का किया तो दो चौके आठ, तीन चौके बारह, यानी कि आठ बटे बारह बन गई। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ से आपको अब क्वेश्चंस करने हैं। पहला क्वेश्चन आपका दिया है माइनस चार बटे पाँच की समतुल्य संख्या। अच्छा एक चीज़ और भाग करने से भी निकल के आती, पर वहाँ पर जैसे मैंने ली fifty six upon eighty, divide कर दो, किसका डिवाइड कर सकते हैं यहाँ पर, सात का हो, वो सॉरी आठ का हो रहा है दोनों में, आठ सत्ते छप्पन और ये गई दस, तो ये सात बटे दस भी क्या है, छप्पन बटे अस्सी की समतुल्य परिमेय संख्या हो गई, यानी कि शॉर्टेस्ट फॉर्म भी बोल सकते हो उस परिमेय संख्या का, शॉर्ट फॉर्म, ठीक। माइनस चार बटे पाँच की समतुल्य संख्या चाहिए तो कैसे बनेगी? माइनस चार बटे पाँच, पहले दो का गुणा कर दिया तो पहली हमें मिल जाएगी चार दूनी आठ माइनस का आठ बटे पाँच दूनी दस। अगली आप निकाल सकते हैं माइनस चार में तीन का कर दो और पाँच में भी तीन का। ये चीज़ ध्यान रखना, अंश और हर में सेम संख्या से ही गुणा करेंगे और सेम संख्या से ही भाग करेंगे तभी प्राप्त होती हैं। माइनस चार से कर चार तीन कितने हो जाएँगे? बारह, पाँच तिया पंद्रह, माइनस के बारह हैं ये, ठीक है। ऐसे अगला मैं सीधे डायरेक्ट कर दूं, चार में चार का गुणा तो माइनस का सोलह बटे पाँच चौके बीस। अगली क्या मिल जाएगी? माइनस चार में पाँच का किया तो चार पंजे बीस, माइनस का बीस बटे पचम पच्चीस, इस तरीके से। इसको मैं यहाँ लिख दूँ, यहाँ जगह नहीं बच रही है, ऊपर लिख देते हैं माइनस का बीस बटे पच्चीस। क्लियर। अगला है माइनस तीन बटे ग्यारह की समतुल्य संख्या ज्ञात करिए। तो पहली समतुल्य क्या बन जाएगी? दो का गुणा करो ऊपर नीचे, दो का ऊपर दो का नीचे, तो माइनस का तीन में करेंगे दो का तो कितना हो जाएगा? माइनस का छः बटे ग्यारह दूनी बाईस। अगला तीन तिरका नौ, तो माइनस का नौ बटे ग्यारह तिया तैंतीस। नेक्स्ट क्या बनेगी? तीन चौके बारह, माइनस का बारह बटे ग्यारह चौक चवालीस। तीन पंजे पंद्रह, माइनस पंद्रह बटे ग्यारह पंजे पचपन। ऐसी अगली तीन छिक अठारह, माइनस अठारह बटे ग्यारह छिक छियासठ, ठीक है, इस तरीके से। अब क्वेश्चन में आपको या तो बोला जाएगा कि आप पहली पांच परिमेय संख्या लिखिए या छः परिमेय संख्या लिखिए, तो आपको उतनी ही काउंट करके लिखनी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिमेय संख्या माइनस चौबीस बटे पैंतालीस की समतुल्य संख्या बताइए। तो ये क्वेश्चन आपका आया था ऑप्शन में, तो वहां पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग करना है। अब इसमें दोनों ही लगा सकते हो, या आप या तो इसमें किसी सेम संख्या का गुणा कर दो या किसी सेम संख्या से डिवाइड कर दो, दोनों ही कंडीशन में हमें समतुल्य परिमेय संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो यहाँ हमने लिख दिया माइनस का चौबीस बटे पैंतालीस, ये डिवाइड हो रही है किससे? तीन, तीन से हो रही है, हाँ तीन अट्ठे चौबीस और तीन एकम तीन, तीन पंचे पंद्रह, तो क्या मिल गया मान? माइनस आठ बटे पंद्रह। क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? परिमेय संख्या सात बटे नौ की प्रथम पांच समतुल्य संख्या ज्ञात कीजिए। सात बटे नौ की क्या प्रथम पांच, तो करते हुए चलो मल्टीप्लाई, सात दूनी चौदह माइनस चौदह बटे नौ दूनी अठारह, सात तिया इक्कीस माइनस इक्कीस बटे नौ तिया सत्ताईस, ठीक है, सात चौक अट्ठाईस माइनस अट्ठाईस बटे नौ चौक छत्तीस, ऐसे अगले बढ़ जाइए, सात पना पैंतीस माइनस पैंतीस बटे नौ पना पैंतालीस, चार हो गई, एक और चाहिए, तो सात छिंग बयालीस माइनस का बयालीस बटे नौ छिक चौवन।
मिल गई आपको पांच समतुल्य संख्या। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्या है? दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या ज्ञात करना। ऐसे क्वेश्चंस आते हैं तब हम क्या करेंगे? तो पहला क्वेश्चन देखो, एक बटे दस और तीन बटे दस के बीच में तीन परिमेय संख्याएं ज्ञात करनी है। आप देख पा रहे हैं दोनों में डिनोमिनेटर यानी कि हर समान है। जब हर समान हो तो ऐसी कंडीशन में क्या करना है, हमें कितनी परिमेय संख्याएं चाहिए? तीन चाहिए। इस तीन में हम करेंगे एक प्लस, कितना हो गया? चार। और इस चार से दोनों परिमेय संख्याओं के अंश व हर में कर दीजिए गुणा। तो एक गुणा चार, एक बटे दस थी, दोनों में गुणा किया, कितनी बन जाएगी? चार बटे चालीस। ऐसे ही तीन बटे दस में भी करिए, वो अंश और हर में कित-, कितने का मल्टीप्लाई? चार का। कितनी बन जाएगी? चार तिया बारह और दस का करेंगे तो कितना हो जाएगा? चालीस। अब हमें दो संख्या मिल गई, एक क्या मिल गई? चार बटे चालीस और एक मिल गई बारह बटे चालीस। इसके बीच में आने वाली सारी की सारी संख्या लिखते चलो, उनमें से कोई तीन आप अपनी मन से कोई भी ले लीजिए। जैसे हमने चार से आगे बढ़े क्या हो जाएगी? पाँच बटे चालीस, इसके बाद छः बटे चालीस, सात बटे चालीस, आठ बटे चालीस, नौ बटे चालीस। ठीक है, इनमें से कितनी चाहिए हमें? तीन चाहिए, तो कोई भी तीन उठा के रख दो। ये तीन हमने ले ली, ये तीन क्या हो गई? इनके बीच में परिमेय संख्या। आ गया समझ में? अगर हर समान है, सबसे पहले तो हमें यही देखना है कि हर हमारे समान है या असमान। अगर हर समान है तो क्या करना है कि जितनी परिमेय संख्या दी चाहिए उतने में एक प्लस किया और उस संख्या का दोनों परिमेय संख्याओं के अंश व हर में कर दिया गुणा, और जब गुणा किया तो जो परिमेय संख्याएं मिल जाती हैं उनके बीच में ही क्या होगा, अंक बदल बदल के परिमेय संख्या निकाल लेंगे। अगला क्वेश्चन एक और है, सेम ऐसा ही, तीन बटे पाँच और छः बटे के पाँच के बीच पांच परिमेय संख्या ज्ञात करो। पहली हमें क्या कंडीशन देखनी कि मेरे हर समान है या असमान, तो हर मेरे समान है, ठीक है, हर समान है, कितनी परिमेय संख्या चाहिए? पाँच चाहिए, तो पाँच में किया हमने वन प्लस, कितना मान आ गया? छः। इस छः से हम दोनों परिमेय संख्या के अंश व हर में कर देंगे गुणा, तो तीन बटे पाँच गुणा छः गुणा छः कितना बन जाएगा? छः तिया अठारह और पाँच छिक्का तीस। नेक्स्ट क्या हो जाएगी आपकी? छः बटे पाँच, इसमें छः छः का गुणा करिए तो छः छः हो जाएगा छत्तीस और पाँच छिक्का हो जाएगा तीस। कौन कौन सी संख्या हमको मिल गई हैं? तो हमको एक संख्या मिल गई है परिमेय अठारह बटे तीस और दूसरी हमको मिल गई है छत्तीस बटे तीस। इनके बीच में आने वाली संख्याएं लिखते हुए चलो तो कितनी हो जाएगी अठारह के बाद? उन्नीस बटे तीस, बीस बटे तीस, इक्कीस बटे तीस, ठीक है, बाईस बटे तीस, तेईस बटे तीस। क्लियर? पाँच चाहिए थी, पाँच लिख गई या नहीं? एक, दो, तीन, चार, पाँच। लो, ये पाँच आपकी क्या हो गई? इनके बीच में आने वाली परिमेय संख्या हो गई। इसी तरीके से आप और भी क्वेश्चंस कर पाएँगे आसानी से। अगला प्रश्न है आपका छः बटे दो और आठ बटे तीन के बीच तीन परिमेय संख्या ज्ञात करो। सबसे पहले हमें क्या देखना है कि हमारा हर समान है या नहीं? तो इस क्वेश्चन में हमारा हर समान नहीं है। तो पहले हम हर को समान कर लेते हैं। तो हर समान हो जाएगा हमारा किससे? क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो या एलसीएम ले लो। अगर हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो हमारा क्या बन जाएगी संख्या? छः तिया अठारह, नीचे आ जाएगा छः और यहाँ हो जाएगा आपका आठ तिया चौबीस, सॉरी आठ दूनी सोलह बटे छः। एलसीएम ले लो, एलसीएम से सॉल्व कर लो आसानी से। मैं फिर से समझा देती हूँ अगर थोड़ा फास्ट हो गया हो, एक मिनट रुकिएगा। हाँ, क्या करना है हमको? हर समान करने के लिए हमें लेना होगा इनका एलसीएम। दोनों क्या है? अभाज्य संख्या है। एलसीएम कितना आ जाएगा? इनका एलसीएम आ जाएगा छः। तो एलसीएम की नीचे, एलसीएम कहाँ रखते हैं? नीचे रखते हैं। नीचे हमने क्या रख दिया? छः। ठीक है, दो से छः को डिवाइड किया, कितनी बार गया? दो तिया छः, तो ऊपर आ जाएगा यहाँ छः गुणा तीन। तीन से छः को डिवाइड किया कितना गया? तीन दूनी छः, तो आठ गुणा दो। क्या बन जाएगी संख्या? छः तिया अठारह बटे छः, और यहाँ कितनी बन जाएगी? आठ दूनी सोलह बटे छः। अब क्या हो गया? अब देखो हर समान हो गए या नहीं हो गए? हर समान हो गए। अब वापस आइए क्वेश्चन पर, कितनी संख्या चाहिए थी? तीन परिमेय संख्या चाहिए थी। तो तीन में क्या हमने क्या एक प्लस किया, कितना बन गया? चार। अब इस चार से इन दोनों संख्याओं में करिए गुणा। तो हमने गुणा कर दिया चार से, यहाँ पर रखा चार और यहाँ रखा चार। सोलह बटे छः में भी हमने किससे? चार से गुणा किया, तो हमारी संख्या कितनी बन जाएँगी? अठारह चौके बहत्तर बटे छः चौक चौबीस। यहाँ कितना हो जाएगा? सोलह चौक चौंसठ और छः चौक चौबीस। तो हमें दो संख्याएँ यहाँ कौन कौन सी मिल गई? एक चौंसठ बटे चौबीस और दूसरी मिल गई बहत्तर बटे चौबीस। तो यहाँ पर हम ले लेंगे चौंसठ बटे चौबीस और एक हमें क्या मिल गई? बहत्तर बटे चौबीस। इनके बीच में आने वाली संख्याएँ उठा करके लिख दो। चौंसठ के बाद पैंसठ बटे चौबीस, इसके बाद छियासठ बटे चौबीस, नेक्स्ट सत्तर बटे चौबीस। कितनी चाहिए थी? तीन चाहिए थी, तीन हो गई हैं। ठीक है, चलो तो फिर उम्मीद कर रही हूँ समझ में आ गया होगा आप लोगों को किस तरीके से इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। आज इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट आपका टॉपिक रहेगा सिंप्लीफिकेशन का, यानी कि सरलीकरण का, जिसमें आपके क्वेश्चन वाले जो क्वेश्चंस रहेंगे बोर्ड मास, वो मैं कराऊँगी। ठीक, आज इतना ही। Thanks for watching and please share करते रहा करो चैनल को अपने दोस्तों के साथ, जो भी क्लास रहा करें अपने दोस्तों को भी बताते रहिएगा। ठीक है, बाय बाय, टेक केयर।